থাকে পড়ে যাই দুর্বিপাকে।
Albert Kabo एक प्रसिद्ध गायक हैं जिन्होंने अपनी शुरुआत हिट शो सा रे गा मा पा से की थी। जी टीवी पर लोकप्रिय गायन रियलिटी कार्यक्रम सा रे गा मा पा 2023 फीट वापस आ गया है। इस सीजन के जजों में अनु मलिक, हिमेश रेशमिया और नीति मोहन शामिल हैं। अल्बर्ट काबो ने बंगाली गायन रियलिटी कार्यक्रम सा रे गा मा पा बांग्ला 2022 फीट के पिछले सीजन के दौरान अपनी गीतात्मक गायन क्षमताओं से कई प्रेमियों का दिल चुरा लिया। अल्बर्ट और उनकी पत्नी पूजा ने जुलाई में अपनी बेटी एवलिन को खो दिया। उन्होंने अपने ऑडिशन में सलमान खान की फिल्म बॉडीगार्ड का गाना दिल का ये क्या राज है, I love you गाया और डांस किया। सारी जीए मापा 2023 में उनके प्रदर्शन के लिए जजों ने उन्हें स्टैंडिंग ओवेशन दिया। अल्बर्ट काबो का जन्म 1988 में, आयु 35 वर्ष, 2023 तक भारत के पश्चिम बंगाल के एक हिल स्टेशन कलिम्पोंग में हुआ था। वह लेप्चा समुदाय से हैं, जो हिमालय क्षेत्र का एक स्वदेशी जातीय समूह है। वह सांस्कृतिक रूप से समृद्ध माहौल में पले बढ़े, जहां छोटी उम्र से ही उनमें संगीत के प्रति जुनून पैदा हो गया। उन्होंने गिटार, कीबोर्ड और हारमोनिका जैसे विभिन्न संगीत वाद्ययंत्र बजाना सीखा। उन्होंने हिंदी, बंगाली, नेपाली और अंग्रेजी जैसी विभिन्न भाषाओं में भी गाने गाए। डॉट अल्बर्ट काबो ने पहले अपनी मां को मदर्स डे की शुभकामनाएं दीं। अल्बर्ट काबो ने अपनी स्कूली शिक्षा कलिम्पोंग के सेंट ऑगस्टीन स्कूल से पूरी की। इसके बाद उन्होंने नॉर्थ बंगाल यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन की पढ़ाई की। उन्होंने नीट से कंप्यूटर एप्लीकेशन में डिप्लोमा भी प्राप्त किया। उन्होंने विभिन्न स्कूलों और संस्थानों में कंप्यूटर शिक्षक और संगीत प्रशिक्षक के रूप में काम किया। उन्होंने विभिन्न कार्यक्रमों और अवसरों पर एक गायक के रूप में भी प्रदर्शन किया। एक गायक के रूप में अल्बर्ट काबो का करियर तब शुरू हुआ जब उन्हें जी टीवी पर गायन रियलिटी शो सा रे गा मा पा 2023 के लिए ऑडिशन का निमंत्रण मिला। शो में अनु मलिक, हिमेश रेशमिया और नीति मोहन जज थे और आदित्य नारायण होस्ट थे। डॉट काबो ने फिल्म बॉडीगार्ड से दिल का ये क्या राज है की भावपूर्ण प्रस्तुति से सभी को प्रभावित किया। उन्हें जजों से स्टैंडिंग ओवेशन मिला और उन्होंने शो में अपनी जगह पक्की कर ली। पूरे शो के दौरान वह अपने बहुमुखी गायन कौशल से दर्शकों को मंत्रमुग्ध करते रहे।
उन्होंने रोमांटिक, शास्त्रीय, लोक, रॉक, पॉप और रैप जैसी विभिन्न शैलियों के गाने गाए। उन्होंने मंच पर विभिन्न वाद्ययंत्र बजाकर अपनी संगीत प्रतिभा का प्रदर्शन भी किया। उन्हें अपने प्रदर्शन के लिए जजों, अतिथि हस्तियों और दर्शकों से प्रशंसा मिली। डॉट अल्बर्ट चार अन्य प्रतियोगियों पद्मा पलाश, अश्मिता कर, सोनिया गजमेर और अनन्या शर्मा के साथ सारे गा मा पा 2023 के ग्रैंड फिनाले में पहुंचे। उन्होंने फिल्म आशिकी 2 से तुम ही हो गाकर अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन दिया। हालांकि वह खिताब नहीं जीत सके और शो के फर्स्ट रनरअप बनकर उभरे। पद्मा पलाश और अश्मिता कर को सारे गा मा पा 2023 का संयुक्त विजेता घोषित किया गया। डॉट अल्बर्ट काबो ने प्रशंसकों के बीच अपनी लोकप्रियता के लिए फेसबुक व्यूअर्स चॉइस अवार्ड भी जीता। उन्हें एक ट्रॉफी और रुपए का नकद पुरस्कार मिला। इस पुरस्कार के लिए एक लाख रू। सारे गा मा पा 2023 में भाग लेने से पहले अल्बर्ट ने ज़ी बांग्ला पर एक अन्य गायन रियलिटी शो सारेगामापा बांग्ला 2022 में भी भाग लिया था। शो में शांतनु मोइत्रा, ऋचा शर्मा, श्रीकांत आचार्य जज और जिशु सेनगुप्ता होस्ट थे। डॉट वह इस शो के फाइनलिस्ट में से एक थे और फर्स्ट रनरअप बने थे। वह पद्मा पलाश और अश्मिता कर से हार गए, जो सारे गा मा पा 2023 के विजेता भी थे। डॉट अल्बर्ट काबो ने एक स्वतंत्र कलाकार के रूप में कुछ एकल भी जारी किए हैं। उनके कुछ गाने हैं तुमसे मिलके, दिल से दिल तक, तेरे बिना और तू ही है। उन्होंने अल्बिना लेप्चा, प्रशांत तमांग और सोनिया गजमेर जैसे अन्य गायकों के साथ भी काम किया है। उन्होंने भारत और विदेशों में विभिन्न लाइव शो और संगीत कार्यक्रमों में भी प्रदर्शन किया है। अल्बर्ट काबो का विवाह पेशे से नर्स पूजा काबो से हुआ है। वे 2019 में शादी के बंधन में बंधे और 2020 में अपनी बेटी एवलिन का स्वागत किया। हालांकि खुशहाल परिवार पर तब त्रासदी हुई जब एवलिन बीमार पड़ गईं और उन्हें कोलकाता के एक निजी अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा। डॉट डॉक्टरों की तमाम कोशिशों के बावजूद अगस्त 2023 में बहुत कम उम्र में एवलिन का निधन हो गया। अल्बर्ट ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर दिल दहला देने वाली खबर साझा की और अपने प्रशंसकों और दोस्तों से संवेदना व्यक्त की। अल्बर्ट काबो की अनुमानित कुल संपत्ति कुछ स्रोतों के अनुसार 3 करोड़। वह अपनी आय मुख्य रूप से अपने गायन करियर से अर्जित करते हैं। वह लगभग रुका शुल्क लेते हैं।
एक लाख से रू इवेंट और स्थान के आधार पर प्रति शो दो लाख रू। वह अपने एकल, सहयोग और विज्ञापन से भी कमाई करते हैं। उन्होंने सैमसंग, वीवो और पेप्सी जैसे कुछ ब्रांडों का समर्थन किया है। डॉट काबो एक शानदार जीवन शैली जीता है और उसके पास कुछ महंगी संपत्ति है। उनका कलिम्पोंग में एक घर है जहां वह अपनी पत्नी के साथ रहते हैं। उनके पास एक कार, एक बाइक और कुछ संगीत वाद्ययंत्र भी हैं। अल्बर्ट काबो के पसंदीदा गायक किशोर कुमार, कुमार शानू, सोनू निगम, अरिजीत सिंह और श्रेया घोषाल हैं। डॉट उनके पसंदीदा अभिनेता शाहरुख खान, सलमान खान और रणवीर सिंह हैं। डॉट उनकी पसंदीदा अभिनेत्रियां दीपिका पादुकोण, प्रियंका चोपड़ा और आलिया भट्ट हैं। डॉट काबो की पसंदीदा फिल्में दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, कुछ कुछ होता है और आशिकी दो हैं। उनके पसंदीदा गाने तुम ही हो, पहला नशा और तुमसे मिलके हैं। डॉट उनका पसंदीदा भोजन मोमोज, नूडल्स और चिकन करी है। उनका पसंदीदा रंग नीला है। उनकी पसंदीदा जगह गोवा है। डॉट अल्बर्ट सोशल मीडिया पर काफ़ी सक्रिय हैं और उनकी बहुत बड़ी फैन फॉलोइंग है। डॉट उन्हें संगीत का बहुत शौक है और वे इसे ही अपना जीवन मानते हैं। वह हमेशा नई चीज़ें सीखने और अपने कौशल में सुधार करने की कोशिश करता है। उन्हें संगीत की विभिन्न शैलियों और शैलियों के साथ प्रयोग करना भी पसंद है। डॉट अल्बर्ट बहुत बहादुर और मजबूत इरादों वाला है। उन्हें अपने जीवन में बहुत सारी कठिनाइयों और चुनौतियों का सामना करना पड़ा, लेकिन उन्होंने अपने सपनों को कभी नहीं छोड़ा। उन्होंने साहस और शालीनता से अपनी बेटी की दुखद हानि पर भी काबू पाया। डॉट काबो बहुत धार्मिक और आध्यात्मिक है। वह भगवान में विश्वास करता है और नियमित रूप से प्रार्थना करता है। वह अक्सर चर्चों और मंदिरों में भी जाते हैं। डॉट वह बहुत दानी और उदार है। वह विभिन्न सामाजिक कारणों और गैर सरकारी संगठनों का समर्थन करते हैं जो गरीबों और ज़रूरतमंदों के कल्याण के लिए काम करते हैं। वह अनाथालयों और वृद्धाश्रमों को पैसे और कपड़े भी दान करते हैं। डॉट अल्बर्ट बहुत साहसी और मौजमस्ती पसंद है। उसे यात्रा करना और नई जगहें तलाशना पसंद है। उन्हें ट्रैकिंग, कैंपिंग, राफ्टिंग और पैराग्लाइडिंग जैसी विभिन्न गतिविधियां करने में भी आनंद आता है। डॉट अल्बर्ट काबो बहुत रोमांटिक और वफादार हैं। वह अपनी पत्नी पूजा छेत्री से बहुत प्यार करते हैं और उन्हें राजकुमारी की तरह मानते हैं। वह अपने कुछ गाने भी उन्हें समर्पित करते हैं।